तो स्वागत है आप सभी का अगर आप आप कर चुके हैं और आप अपरेंटिसिप की तलास में है तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका आया हुआ आपका नौर्दरन कोल फीड लिम्टेड जिसको हम बोलते हैं एंसियल ये एक सबसीडियरी है आपकी कोल इंडिया ल उत्तरप्रदेश में जो इनकी यूनिट हैं उसमें इन्हों ने प्रसिक्षण देने के लिए एक साल का प्रसिक्षण देने के लिए आवेदन आमंतृत किया है इसमें लेकिन ध्यान रखना आपको सबसे बड़ी बात क्या है इसमें जो आईटियाई आप अगर यूपी य MP से ही ITI किये हुए हो तभी आप इसमें अप्लाई करिएगा तो यहाँ पर हम बात करें तो welder gas and electric जो trade है इसकी आपकी total post अगर आप देख पाएंगे 100 post है इसी तरह अगर हम बात करें electrician की electrician की 500 post है fitter की 800 post है और motor mechanic की 100 post है total अगर हम बात करें यहां पर तो 1500 post आपकी आई हुई है तो यहां पर अच्छी खासी वैकेंसी है सारा प्रसिक्षन जो होगा एक साल का ही होगा इसमें आप category wise भी वैकेंसी देख सकते है category wise कितनी है अब यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि हम होनी चाहिए साथ मैं अप एलेक्ट्रीशन में NCVT या SCVT यहां पर द्यान दीजिए आप चाहें NCVT से हो या SCVT से हो दोनों केस में आप कर सकते हैं लेकिन कंडिशन होनी चाहिए केवल UP और MP से इसी तरह से फिटर में आप दसवी पास और ITI मोटर मेकैनिक में भी दसवी पास और ITI आपका होना चाहिए सभी ट्रेडों में एक और क्राइटेरिया है जो जनरल और OBC कटेगरी है उनका minimum 50% अंकों के साथ पास होना चाहिए अगर आप SC कटेगरी, ST कटेगरी या PWD में आ करिफिकेशन है यह आपका 36 2021 यानि 30 जून 2021 तक आपके पास निर्धारित योगिता और age आपका पूरा होना चाहिए तभी आप यहाँ पर apply करने के eligible रहेंगे, age का अगर हम क्राइटेरिया बात करें यहाँ पर तो age का जो क्राइटेरिया था वो आगे दिया हुआ, आगे हम मिनिमम 16 वर्स और मैक्सिमम आप 34 एर्स के होने चाहिए, बाकी कटेगरी के गार्डिंग आपको 5 वर्स और OBC नॉन क्रीमे लेयर में आपको 3 साल की छूट दी जाएगी, जो दिव्यां कटेगरी है, PWD कटेगरी उसमें 10 साल तक की छूट दी जाती है, साथ ही अनुसूचि अपरेंटिसिप इंडिया.org है, इसके आपका पंजी करन होना चाहिए, उसके बाद आप NCL पर जाकर आप अनलाइन आवेधन कर सकते हैं, सबसे पहले आपको अपरेंटिसिप इंडिया पर रिजिस्ट्रेशन करना है, इसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो बना देंगे, क खुद का scan copy में signature होना चाहिए, मम्मी या पापा का signature होना चाहिए, ITI की mark sheet और ITI का certificate, अगर certificate नहीं है, mark sheet आपकी आगई तो आप professional बनवा के उसके basis पे भी apply कर सकते हैं, जनमतिति के रूप में आपका 8 हुई या 10 हुई का अंग पत्र होना चाहिए, pen card होना चाहिए, अधार card होना चाहिए, जातित माल पत्र होना चाहिए, और bank खाता का विवरन होना चाहिए, इतनी चीजें आपकी portal पे upload होंगी, जो की आपको करनी पड़ेंगी, तो आवेदन दो चरण में होगा, कैसे होगा, सबसे पहला जो चरण है, आपका क्या है, Apprentice in India आपको registration करना है, जैस ये सर्च करके वहां से आपको आवेदन करना है, second step क्या है, जब वहां से आप कर लेते हैं आवेदन, उसके बाद step है आपका NCL की website पे जाना है, carrier tab में जाके आपको online भरती की link पे click करना है, ठीक, साथी आप free job alert या इन सब पे direct भी जाके apply कर सकते online, और वहां पे आपको जा confirmation आ जाएगा और आपका application form वहां पे पहुंच जाएगा, selection कैसे होगा, इसकी अगर हम बात करें यहां पे, तो selection का जो parameter वो merit basis पे selection किया जाएगा, यहां पे आप देख सकते हैं, यह रहा आपका selection का criteria, ठीक, आवेदन कुछ अश्विक्रित होगा, अगर आपकी योगता पू कर देना है, और apply करने के बाद आपका easily होने के भी chances में रहेंगे, यहां पे अगर आप देख रहे होंगे, तो merit सूची क्या होगा, जो भी आपका आवेदन मिल रहा है, उसके आधार पे merit सूची बनाई जाएगी, और जो प्राप्त अंकों के आधार पे, आपका merit बनेगा, आई टी आई में ही जो आपने अंक प्राप्त किया, उसके आधार पे, अगर उसमें दो लोगों के जो marks हैं और टाई होते हैं, तो आपका आटवी या दसमें में जो आपका data birth होगा, उसके according आपको priority दी जाएगी, जिसकी data birth अधिक होगी, मतलब ज़्यादा आई जिसकी हो boxes, conveyor, conveyor से related, जो pullies होती हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे, उसमें बहुत सारी switchage लगी होती हैं, जो electricians से हैं, trade से उनको, वो सब भी सीखने को मिलेगा, pull cord होता है, और बहुत सारे आपको switchage मिलेंगी, साथ ही साथ gearbox, motor, जो welder से बच्चे हैं, उनको भी वहाँ पे बहु आप eligibility ये पूरी करते हैं, तो आपको जरूर reply करना चाहिए, कोई भी आपको डाउट होता है, कोई चीज़ समझ नहीं आती है, तो आप comment box हम से comment करके, जरूर पूछ सकते हैं, आपकी पूरी help की जाएगी, साथ ही अगर आप चाहें, तो comment box हम ने अपने whatsapp group का link दे दिया है आप वहाँ से जाके take study group join कर सकते हैं, वहाँ से आप हमको personally message करके भी कोई query अपनी पूछ सकते हैं, तो thank you so much and best of luck for your future.